हेलो गुड मॉर्निंग ओल अफ यू सभी प्यारे सातियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार मैं विवेक कुमार यूवी कंपेटिसेंस चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों रोजाना की तरह मैं लेकर हजिरू डेली करंट अपिर्स जीक है जो कि आपका इंग्लिस और हिंदी लेंगवेज में अपडेट है आज 22 दिसंबर 2018 वार सनिवार मेरे प्यारे सातियों गया करंट अपिर्स आपके सभी परतियोंगी परिक्षाओं के लिए अत्यंत म को सब्क्राइब करें और साथी बैल आइकन दबाना ना भूलें जिसे आपको हमारे द्वारा दिये गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहें इसके साथ यदि आप राजस्तान जी की और मैकनिकल इंजिनिरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनकेडमी पर पर हमें फॉलो करें अनकेडमी पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथी साथ करन्ट अपडेट्स रेकूट्मेंट नॉटिस कीज और हल्प सेंटर के लिए यूवी कंपेटिसंस जो की इंस्टाग्राम पेज है वहापर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं आई यह सुरू करते हैं आज के मुख्य समाचार सबसे बात करते हैं नैशनल न्यूज राष्टे समाचारों की दे लोग सबापास्ट दा कंजूमर पोटेक्शन बेड़ 2080 डाट 6 टो रप्लेस दा कंजूमर पोटेक्शन एक्ट 1986 लोग सबाने उब्भोक्ता संरक्षन विदेयक 2018 को पारित किया है जो उब्भोक्ता संरक्षन अधिनियम 1986 को प्रतिस्तापित करेगा Next External Appear Minister सुस्मा सहराज and her Chinese counterpart Wang Vi co-chaired the first ever meeting of India-China high-level mechanism on cultural and pupil-to-pupil actions in New Delhi विदेश मंत्री सुस्मा सहराच और उनके चीनी समक्ष वांगी जीने नहीं दिल्ली में सांस्कृतिक और People to People एक्सचेंजों पर भार चीन उच्छे सर्य तंत्र की पहली बैठकी साय द्यक्स्ता की Next National Film Archie of India N.A.P.I. and Film and Television Institute of India FTIA Signed Memorandum of Understanding MOUs for Transfer of 3 acres of land for the Construction of Storage Facility for Films and Film Materials भारतिय फिल्म संग्रे, N.A.P.I. और Film and Television सहतान FTIA ने फिल्मों और फिल्म सामगरी के लिए बंडारन सुविदा के निर्मान के लिए तीन एकड जमीन के हस्तांतरन के लिए समझोता ग्यापन MOU पर हस्ताक्षर की है Next, the Union Ministry of State, Independent Church, Development of North-Eastern Region, D.O.N.E.R., M.O.S., PMO, Personal, Public Rivalence and Pension Dr. Jitinder Singh launched the I.G.O.T. Integrated Government Online Training Program developed by Department of Personal and Training, Ministry of Personal, Public Rivalence and Pension उत्तर, पूर्वी छेतर का विकास, D.O.N.E.R., M.O.S., PMO, कार्मिक लोग सिकायते और पैंसन के केंद्रे राज्य मंत्री सोतंतर प्रबार, Dr. Jitinder Singh ने कार्मिक और प्रसिक्षन विबाग कार्मिक पंत्रा लिया लोग सिकायते और पैंसन द्वारा विक्षित, I.G.O.T. एकिकरत सरकारी ओनलाइन प्रसिक्षन कार्मिक लाँच किया है Next, The Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change launched the Asiatic Lion Conservation Project to protect and conserve the population of Asiatic Lion and its associated ecosystem केंद्रे परियावर्ण, वन और वज्यल्वायू परिवार्तन मंत्राल्या ने, ACI CIR और इन से सम्मंदित परिस्तेदी के तंत्र की आबादी की रक्षा और संरक्षन के लिए ACI CIR संरक्षन पर यूजना शुरू की है Next, Union Minister of State for Civil Aviation, Jain Sinna, launched an official mobile application for Global Aviation Summit 2090 The Global Aviation Summit, GAS 2019, is scheduled to be held in January 2090 in Mumbai केंद्रिया उड्यार्ण, राज्या मंत्री, Jain Sinna ने, वैस्वीक विमानन, सीखर सम्मेलन 2019 के लिए एक अधिकारिक mobile application launch की है Global Aviation सीखर सम्मेलन, GAS 2019, मंबई में, जनवरी 2019 में आयुजित होने वाला है Next, Ranks and Report, Ranking Report The US Regulator, Federal Aviation Administration, FAA, has retained the highest aviation safety ranking for India The Federal Aviation Administration carried out an audit of the Directorate General of Civil Aviation, DCGCA, in July 2018 American Niyamak Federal Aviation Administration, FAA, ने भारत के लिए उच्चितम विमानन सुरक्षा Ranking भरकरार रखी है Federal Aviation Administration ने, जुलाई 2018 में, नागरिक उड्यान महानिदे सालिये, DGCA का लेखा परिक्षा किया था Next, Gujarat has emerged as the best performing state in the start-up ranking The national report on states start-up ranking was unveiled by Department of Industrial Policy and Promotion, Ministry of Commerce and Industry in New Delhi Gujarat start-up ranking 2018 में, services प्रदर्शन करने वाले राज्ये के रूप में उब्राए Next, Appointments Nukti W.V.Raman has been appointed the new coach of the Indian Women's Cricket Team W.V.Raman को भारते महिला Cricket Team का नया कोच Nukti किया गया है Next, Banking and Economic News Banking यह व्यपार समाचार की बात करते है The Reger Bank of India in consultation with government hedge Decided to have a rule based dynamic limit of outstanding stock of external commercial browsing ECB at 6.5% of GDP at current market prices B.Raman को भारते रुज़र बैंक ने सरकार के परामर से मौजूदा बाजार मुल्यों पर बाहरी वानिजिक उधार ECB पर सकल गरिल उतपाद का 6.5% की मुत्कृष्ट स्टोक के लिए नियम आधारित गतिसील सीमत आय करने का नियने लिया है नेक्स्ट और लास्ट नियुग दे गॉर्मेंट विल इन्फ्यूज एन एडिशनल 41,000 करोर रुपीज इंटो कैस इस्ट्रयूड पब्लिक सेक्टर बैंक PSB सरकार कैस की कमी से जूज रहे सार्जूजनिक पर छेतर के बैंक को मैं अतरिक्त 41,000 करोर रुपे देगी तो मेरे प्यारे सातियों ये थे आपके मुक्य समचार जो कि आपके करेंट अपेर्स है और सभी कमपेटिशन एक्जाम्स के लिए इंपोर्टेंट है एदि आपको मारे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करें जो भी क्वरी हो और कमेंट करें और यूवी कमपेटिशन चैनल को सब्क्राइब करें और साथ ही साथ हमें फेस्टाग्राम और अनकेडमी पर फॉलो करें थैंक्यू सो मच धन्यवाद आपका दिन सुभू